हालो मित्रों जैसे मैंने आपसे प्रमिस किया था कि मैं कल बाला वीडियो जो है जो मैंने 16 को अप्लोड किया था वो अंग्रेजी में था और यह मैं खास हिंदी में आप लोगों के लिए बना रहा हूं और आज का जो टॉपिक है जिस पर हम बात करने जा रहे हैं वो है कि सूर्य आज 17 तारीक को करकल राशी में प्रवेश कर चुके हैं और ठीक उनके सामने शनी देव हैं सूर्य के सामने शनी देव होने का हर लगन पे हर राशियों पे क्या प्रभाव पढ़ने जा रहा है क्योंकि यह दोनों ही ग्रह आपस में शत्रू हैं बाप बेटा है एक अहंकार है एथोरिटी है और दूसरा वहीं पर एक कार्मिक प्लानेट है टीचर है नयाई धीश है शनी देव मकर राशिय में चल रहे हैं ब्रह्मन कर रहे हैं तो आई देखते हैं कि हर एक लगन पे और मैं लगन की बात कर रहा हूं आप चाहो तो आप अपने मून राशी से चंदर राशी से भी देख सकते हैं इस वीडियो को अगर आप पूरा देखना नहीं चाहते है क्योंकि हो सकता है कि आपको सिर्फ अपने ही अपने ही लगन में या अपनी ही राशी में या अपने पर जनों की राशिया देखनी हो तो मैंने इसके description box में इस video में मैंने time stamp डाल दिया है आप संबंद जो राशी या जो लगना आप चाहो उसे देख करके अपना समय बचा सकते हो तो चले शुरू करते हैं सबसे पहली जो राशी है वो है मेश राशी मित्रों मेश राशी वाले इन राशी वालों के लिए हमें यह समझना बहुत जरूरी है कि यह जो सूर्य के सामने शनी देव की का जो यह समावेश बना हुआ है जो position बनी हुई है यह आपके चौथे घर को और आपके दस्वे घर को प्रभावित कर रही है क्योंकि सूर्य करक राशी में है और वहीं पर शनी देव मकर राशी में है अब चौथा घर फैमिली का है डोमेस्टिक है आपका परिवार है तो यहां पर थोड़ी बहुत disturbance थोड़ी बहुत विवाद कुछ चीजों को लेकर के परिशानियां मैं परिवार में देख रहा हूं वहीं पर दस्वा घर जो है वो करियर का है आपके प्रोफेशन का है आपके काम काज का है और वहां पर मैं प्रगति देख रहा हूं यह ज़रूर है कि प्रगत्ति के साथ मैं यह देख पा रहा हूं कि वहां पर थोड़ा सा आपका जो काम है वो बढ़ सकता है और उस वज़े से आप थोड़े से परिशान हो सकते हैं परिवार में अहम को लेकर अहंकार को लेकर के ऐसी कोई बाते परिवार में उठ सकती है जिसमें परिवार के अंदर डिस्टर्बंस पैदा हो सकता है उसी तरह से यही चीज आपके ऑफिस में आपके कंपनी में आपके कारे शित्र में भी आपके जो साथी हैं जो कलीग्स हैं उनके साथ भी संभावना दिखती है वर्कलोड मैंने पहले ही बताया था बढ़ जाएगा और वो वर्कलोड बढ़ने के वज़े से जो परेशानी हैं आपको आती दिख रही है आपको थोड़ा सा देहरे बना के रखना होगा क्योंकि आपको पता है कि सूर्य लगबक 15-16 अगस्ट के आस पास इस राशी से निकल जाएगा तो यानि शनी में शनी देव और सूर्य की ये जो ऑपोजिशन है ये खतम हो जाएगी तो इसके बाद आपको रिलीफ मिलने जा रहा है अब दूसरी राशी जिसकी हम बात करेंगे वो है ब्रिशव राशी ब्रिशव राशी वानों के लिए ये जो गर्वों की स्तिती बनी हुई है ये आपके तीसरे घर को और आपके नौए घर को प्रभावित कर रही है तीसरा घर जैसे कि आप जानते हो ये आपके भाई भेनों का है आपके परोसियों का है यहां से आपका confidence देखा जाता है आपकी हिम्मत देखी जाती है यहां से mask, media, communication देखा जाता है तो ऐसी स्तिती में और नौए भाव में जैसे आप देख पा रहे हो तो वहां पर नौए भाव लग का भी है और religious activities उसी जगा से देखी जाती है तो ब्रिशाप राशी वालों के लिए हो सकता है कि आपके भाई भेनों के साथ में थोड़ा सा मुठ मुठा हो सकता है फैमिली में थोड़ा सा disturbance हो सकता है और इसके वैसे से आप काफी परेशान भी रह सकते हो आपको ऐसा लगेगा कि आप जो भी करना चाहते हो उसमें और आपको अपना जो कार्य है वो करने को नहीं मिल रहा है या अपनी कोई भी जो इच्छा है उसकी पूरती नहीं हो पा रही है घर में जो बड़े बुजर्ग है उनसे आपको काफी इज़त मिलती दिखाई दे रही है वो आप पर बड़े ही मतलब खुश है कोई भी धार्मिक काम आपके घर में या आप खुद अगर करते हो तो उससे फाइदा होता नज़र आ रहा है अगली राशी जिसकी बात करने जा रहे है वो है मिथुन राशी मिथुन राशी वानों को यह समझना है कि यह जो गरहों की प्लेस्मेंट बनी हुई है यह आपके दूसरे भाव को और आपके आठवे भाव को पर भावित कर रही है अब दूसरा भाव क्या है और आठवा भाव क्या है इसको समझते हुए कुछ चीज़ें चमैं देख पा रहा हूं। कुछ न कुछ परषानियान आपके फैंपली में मैं और अपकी कमाई में चैनल कमया हुआ जो धन आपके बैंक में है। उसमें थोड़ी सी परषानि आ सकती है सुर्थ यह दूसरा भाव धन भाव भी है कुटुम्ब भाव भी है वहीं पर आठवा जो घर है कि वो यकायक अचानक कोई चीजे करता है इसलिए आप कोई भी चीज को जहां पर आपने उमीद नहीं की थी या उमीद नहीं कर रहे हो वहीं से आपको कोई ना कोई चीजें होती नज़र आएगी खास करके फैमिली में एक बदलाओ बदलाओ किसी भी तरह का हो सकता है लेकिन एक बदलाओ नज़र आएगा अगर आप ऐसे कोई भी कारेश शेत्रे में काम करते हों जिसमें आपको बहुत डीप रिजर्च करना है तो आपके लिए यह समय बहुत ही उपयोग है क्योंकि आटवा घर रिजर्च का कोई भी चीज़ को गहराई तक उतर करके देखने का ही भाव माना गया है यह भी हो सकता है कि आपको जिस चीज में इंट्रेस्ट है या जिस पर रिजर्च करना चाहते हो वह टॉपिक अगर आपको नहीं समझ में आ रहा था तो आज वह आपको टॉपिक समझ में आएगा आपको यह भी समझना होगा कि पैसो के मामले में थोड़े बहुत उतार चड़ाओ उतार चड़ाओ देखने को मिल सकते हैं आने वाले 30 दिनों तक आपको इस बात का ख्याल रखना होगा पहला तो आपको जादा खर्च नहीं करना है इस वक्त और हमेशा अपने बैंक के बैलेंस को चेक करते रहें कि अगर आने वाला समय थोड़ा सा आपके हाथ टाइट कर सकता है तो आपके पास एक बैकप प्लान होना चाहिए आपके पास कुछ पैसे जमा राश्य हो तो आपके लिए उत्री परिशानी का सबब वो नहीं बनेगा मितुन राश्य वालों को यह भी समझना होगा कि शनी देव अगर आठवे घर में हैं तो यह आपको स्पिरिचल ग्रोथ भी दे रहे हैं मेडिटेशन योगा इन चीजों में भी अगर आप चाहो तो परधान बहुत अच्छे से लगेगा अगली राश्य जिसकी हम बात करेंगे वो है करकराशी अब करकराशी वानों के लिए पहला भाव और सात्वा भाव पहला भाव आप खुद हैं सात्वा भाव आप हो आप अगरी बिजनस पार्टनर या किसी भी तरह का पार्टनर्शिप इस सात्वा भाव गर से देखा जा सकता है कि इस वक्त सबसे जादा दारोमदार या फोकस आपका अपनी और और आपके पार्टनर की और रहेगा दूसरी बार इस वक्त आपको बहुत धहरे से काम लेना है और ध्यांस पुर्वक आपको आगे बढ़ना है कि अगर वैसे ही आपके जीवन में आपके शादी चुदा जीवन में अगर कुछ परेशानिया थी है तो वो आपको बहुत सोच समझ करके उसको हैंडल करना है आपके चीज़ें आपके हाथ से निकल जाएगी इसका बिशेश जहन करेगा बिजनस के लिया से भी ये वक्त इतना अच्छा नहीं है और बिजनस के लिए साथवाखर ही देखा जाता है अपनी जीवन साथी से अगर आपको लगे कि बात करने की में कोशिश कर रहे हैं और बात हो नहीं पा रहे हैं या बात करने जब में हम जा रहे हैं तो वो जगड़े में तब्दीर हो जाता है तो ऐसे में आप वारताल आप जो है अपने जीवन साथी के साथ में जितना हो सके उतना कम रखिए ताके ये चीज़ें आगे जाकर के और ज़्यादा तकलीफ में नडाल दे आपको अगर आपको बहुत साथा कंफूजिन लग रहा है आप समझ नहीं पा रहे हो चीज़ों को जो आपके पास हो रही है या तो फिर अगर आप किसी एक व्यक्ति को ढूंड रहे थे बहुत दिनों से और मैं उस व्यक्ति की बात करता हूँ जिसको हम कंपैनियन्शिप कहते है जिससे आपकी इच्छा है कि आप उससे शादी करो यानि कि रिलेशनशिप की बात कर रहा हूं आपको ऐसा लगेगा कि वो जो व्यक्ति है, जिसकी तरफ मैं आकरशित हुआ हूँ, उसकी तरफ से जो रिस्पॉंस हाना चाहिए, आपको थोड़ दिन असा लगएगा कि ये बहुत कोल्ड है, बहुत डल है, और जो मेरी अपेक्षा है, उसमें वो व्यक्ति ख़रा, नहीं उतर पा रहा है, ये हो आपका शिवानों के लिए हमें समझना होगा कि ये समावेश जो बना हुआ है, शनी देप का और सूर्य का, ये आपके बारवे घर को और आपके छटे घर को प्रभावित कर रहा है, क्योंकि ऑपोजिशन में है, यहां पर मैंता बोच सकता हूं कि ये एक ऐसी राशी है या रोज मरा का काम है, उसमें ना चाहते हुए भी पता नहीं किस तरह से आपको अरचने आ रही हैं, आप समझ नहीं पा रहे हो, छटा गर है, बारवा गर, खर्चों का भी है, आपके लाइफ में यकाहत बहुत ज़्यादा टेंशन पैदा हो जाएगा, आपको समझ में नहीं यह टेंशन क्यूं, किस वज़े से, और ज्यादा तर यह आपके जॉब को लेकर के टेंशन होगा, आपके करीयर को लेकर के होगा, आपको अगर कोई नया बिजनस खोड़ रहा है उसको लेकर होगा, तो थोड़े दिन के लिए इस चीज़ को अगर आप अपने, बहुता है कि एक चीज़ को थोड़े दिन के लिए टालना कभी-कभी ज्यादा अच्छा होता है, बजाए ऐसे कि वो चीज़ पूरी तरह से आपके हाथ से निकल जाए, अब कुछ कानूनी दावपेज या कानूनी मसले आपके सामने आ सकते हैं, या अगर चल रहे हैं, तो वो भी समस पैदा कर सकते हैं, तो कुल बिलाके ये समय जो है वो थोड़ा सा आप दूरी बनाया रखो, दुश्मन बढ़ सकते हैं, जिससे आपने उमीद भी नहीं की थी, वैसे लोग आपके अगेंस्ट खड़े हो सकते हैं, आपका आप जिस भी फील्ड में काम करते हो, जिस भी में को काम तो मिल रहा है, लेकिन मेरे में ताकत नहीं है, मैं फिजिकली इतना स्ट्रॉंग नहीं हूँ कि मैं इस चीज को हैंडल कर पाऊं, ये एक साइकोलोजिकल बैरियर आपके सामने आके खड़ा हो सकता है, आपको अपने सिहात का ख्याल रखना है, खान पान का ख्या जादा अच्छा रहेगा, बहुत से लोगों से ना चाहते हुए भी जबरतस्ती जो हम कहते हैं पंगा ले लेना, वो उस तना का एक सिचुएशन मैं देख पा रहा हूँ, चैलेंजिस हैं, आने वाले 30 दिन के लिए चैलेंजिस हैं, शांती बनाए रखो, धहरे बनाए अगली राशी जिसके हम बात करेंगे वो है कन्या राशी, कन्या राशी वालों के लिए यह जो पोजिशन बन रही है, यह आपके पांचवे घर को परभावित कर रहे हैं और आपके ग्यारवे कर को, हमें पहले समझना होगा कि यह जो दो घर है, दो भाव है, वो क्या है, पांचवा घर आपके बज्चे का है, शेर मार्केट का है, क्रेटिविटी का है, इंटेलिजिंस का है, इन जीजों को हम यहां से देखते हैं, पांचवा जो घर है वो रोमैंस से भी संबंद रखता है, क्योंकि लव एफेस यहीं से देखे जाते हैं, वहीं पे ग्यारवा वो आपकी इच्छा पूर्ती करता है आपका सोशल सर्कल वहां पे दिखता है यह आपको जहां पर भी आपकाम करते हैं उसे आने वाली आमदनी में पताता है इसे हम लाब स्थान कहते हैं ग्यारवेगर को अब इस सिच्वेशन में ग्याराश्ची वालों को क्या उमीद रखनी चाहिए, तो अ आप ने जादातर आपका फॉकस हैं इन दो बातों पर गड्य गड्य उच्छी जगह पर जाएगा और इसी दो वज़े से creativity कला इसी को लेकर के ही आपको सबसे जादा परिशानिया भी आएगी disturbance रहेगा राइफ में आपकी जो मित्रमंडली है आपके जो दोस्त है आपके जो सहलिया है जो भी आप कहलो उसे आपको इसा लगीगा कि वो मुझसे बात नहीं कर रहे हैं मेरे पास नहीं आना चाहते हैं शहत उन्होंने सोच लिया कि वो मुझसे बात नहीं करें इस तरह के psychological thoughts आपको आ सकते हैं और वही आपके लिए दिक्ट कर सकते हैं अब आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होगा जैसे के हो सके तो argument या किसी को कुछ बोल देना ऐसा बोल देना कि वो एक मित्र को बहुत ही ज्यादा दुख पहुंचा सके हट कर सके ऐसा काम मत करना आपको ऐसा भी लगेगा कि आपके जो फैमिली है वह आपको जो भी आप करना चाहते हो उसके लिए रोकती क्यों है आपको यह चीज पसंद ने आएगी कि मुझे रोका क्यों जा रहा है मैं यह करना चाहता हूं या चाहती हूं और यह नहीं कर पाने हूं आपके जितने भी प्लांज है और वो जो प्लांज जो इसमें आपके दोस्त इन्मॉल्व है जैसे कि आपको कहीं घूमने जाना है किसी पिक्निक पर जाना है किसी हाइकिंग पर जाना है पिच्चर देखने जाना है दो-तीन दिन के लिए किसी अपने स्टेट के भार हीजा है यह प्लानिंग आपकी यह काफी दियों ज़ चल रही थी लेकिन इस प्लानिंग में या इसे की पूर्ती होने में कही ना-कही अरचन आएंगी और वो अरचनों के वजे से ही आपको frustration बहुत जादा हो जाएगा इसमें किसी की भी गलती नहीं होगी लेकिन आपने इतनी उमीद बान रखी थी उस चीज़ से कि हम ऐसा करेंगे हम ऐसा करेंगे और वो चीज़ अगर पोस्पोन हो जाए या पूरी तरह से खारिज हो जाए कैंसल हो जाए तो सभाविक है आपको इस चीज़ का बूरा लग सकता है तो यह था कनया राशी वालों के रिए अगली जो राशी है वो है तुला राशी अब देखिए तुला राशी वाले इनके लिए जो दो पोजिशन बनी है सूर्य की और शनीदेव की यह जो दो घर को प्रभावित कर रही है वो है चौथा घर और आपका दस्वागर ठीक है यह उसी तरह से जैसे मैंने मेश राश्ची के लिए बताया था आपको यहाँ पर फिर से वही बात हो जाएगी कि आपका पूरा जो तवज्जो है फोकस है ध्यान है वह आपके चौथे घर में आने के घर-परिवार दस्वे घर में आने के कारेशित्र में करियर में इस जगह पर आपका फोकस रहेगा गुना भी चाहिए लेकिन आपको बहुत सम्हालना होगा आपको बहुत सम्हाल की काम करना होगा खास करके अपने घर पे क्योंकि फेमिली मेंबर्स से बात करते वक्त या उनके साथ में कुछ वक्त बिताते वक्त हो सकता है किसी बात बात में ऐसी बात निकल आए जिसके वैसे वह डुमेस्टिक जो है उसमें कहीं पर दरार पड़ जाए या करवा पन निकल के आ जाए उसका बहुत ध्यान रखना है आपको कोई बहुत ही सीडियस चीज थी जो आज तक जिसकी कोई बात नहीं हुई लेकिन यकाय को चीज आपके सामने आके खड़ी हो जाएगी और वो भी आपको काफी प्रभावित कर सकता है आपको ऐसा लगे जा कि अगर आपकी नेचर ऐसी थी कि आपकी सामने खड़े होकर के बात नहीं कर पाते थे हिच की जाते थे या अपने आपको थ़रा सा confidence लो था आपका तो यह समय में आपको confidence मिलने जा रहा है आप बहुत authority से बात करोगे, आपकी बातों में वजन होगा, सामने वाला आपकी बात सुनेगा, क्योंकि आपका जो कहने का लहजा होगा, वह इतना अच्छा होगा, कि सामने वाला आपकी बात सुनेगा. अब एक बात का और ख्याल रखना है, आपको सामने वाला सुन रहा है, लेकिन फिर भी आपको अपने उपर डाउट आ रहा है, आप नर्वस हो रहे हो, आप अपने ही काबिलियत पे शक्क कर रहे हो इस पर, क्यों? ये आपको खुद सोचना होगा, आपको इस तरह का डाउट बिलकुल अपने दिमाख से निकाल देना चाहिए, आप जो कारे करते हो, सारों से करते हो, अच्छा अनुबह हो है आपका, उसके बाद में अगर इतने सारों के बाद अगर आप बोलो कि मुझे ही काम करने में confidence नहीं है, तो ये बात थोड़ी ध अगर देने वाली बात है, ऐसा नहीं होना चाहिए, आपको थोड़ा सा अप सिक्यूर नहीं फिल करोगे है, एक तरह की इन सिक्यूरिटी आप में रहेगी, चीजों को खोने का, लोगों को खोने का, पोजिशन को खोने का डर सताएगा आपको, ये नहीं होना चाहिए, इस का विशे स्तिहान रखे, अगली राशी जो है, विर्ष्चिक राशी, विर्ष्चिक राशी वानों के लिए ये जो दो ग्रह हैं, सूर्य और शनी देव, ये जो ओपोजिशन बना हुआ है, ये आपके तीसरे भाव में और नवे भाव में बैठा हुआ है, मैंने तीसरे भ कम्यूनिकेशन का है, आपके भाई भेनों का है, आपके पडोसियों का है, आपके धहरे का है, आपकी हिम्मत का है, आपकी सोच, आपकी लिखावाट, ये सब कुछ तीसरे घर से देखा गया है, चोटी आतराएं तीसरे घर से देखी जाती है, वही पर जो नवम स्थान है, निए भागेस्तान है वहां से आप अपने इंस्पिरिशन को देखते हैं गुरुओं को देखते हैं मेंटर को देखते हैं रिलिजिस एक्तिविटी धार्मेक कारे आपका जो होते हैं वह देखते हुआ लंबी यातरा यानी कि foreign country अगर आप जा रहे हो तो विर्चिक वालों के लिए ये बहुत ही अच्छा समय है क्योंकि एक तो spiritual अच्छी growth हो रही है आपकी religious activities में आपका ध्यान लग रहा है वहीं पर थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है आपके relation में relation में थोड़े सी कड़वाट आ सकती है तो उसका आपको ध्यान रखना होगा और relation खास करके मैं जो बात कर रहा हूं वो आपके पती या पत्नी की बात नहीं कर रहा हूं मैं आपके रिष्टेदारों के और खास करके आपके भाई बेहनों की बात करता हूं तो अगर ऐसा लगे भी तो थोड़ी दिन के लिए शांत रही है वरना यह चीज़ एक बहुत ही अजीब सा रूप ले लेगी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा कि अगर आप थोड़े से सोबर थोड़े से शांत या तो अगर सिचुएशन कोई बन के आजा आजा है फैमिली में तो अपने आपको उस जगह से निकाल लेना कभी-कभी सिचुएशन से बहार निकल के आजाना ही आपके लिए हमेशा अच्छा सावित हो सकता है क्यूंकि अगर आप उस चीज में आगे बढ़ते हो और आपके मुझ से कोई बात निकल जाती है जो किसी को बुरी लग जाए तो वो सिचुएशन को फिर आप हैंडल निकर पाओ दें तो सोबर बने रही है और किसी भी तरह का ना बजित कीजिए ना किसी से कोई भहस कीज कि आप शांती बनाए रखिए एक अच्छा रिलेशन अपने बच्चों के साथ में बनाने का समय है बनाना चाहिए भी और यहां पर मैं देख पा रहा हूं कि आपको उसमें फाइदा भी नज़रा रहा है जो लोग अच्छे बड़े ओदे पर काम कर रहे हैं आपके सीनियर्स हैं आपके उपर जिसको आप रिपोर्ट करते हो उनकी तरफ से आपको बहुत इज़त मिलने जा रही है आपको एक नाम एक शौरत मिलने जा रहे हैं लोग आपकी तारीफ करेंगे आपने जो कुछ भी किया है पिछले कुछ सालों में कुछ महिनों में आप इस वक्त अपने अंदर जाग करके अपनी खुद की गलतियों को एक क्रिटिक बन करके देखना पसंद करेंगे और आप करेंगे भी जिसे हम लोग कहते हैं ना कि कुछ लोग होते जो सौर्ट एनलेसिस करते हैं कि चलो मैं देखता हूं कि मैं ऐसा क्यूं हूं मेरे में क्या गलतिया है हमें हमीशा लगता है जो हम बोलते हैं हम वह बल्कुत सही है लेकि दूसरों के नजरिये से बीदखना जरूरी होता है तो यह सब कुछ था ब्रिश्चिक राशी वालों के लिए अगली राशी जो है वो धनु राशी इसके बार में बात की धनु राशी वाले आपको ध्यान रखना होगा क्योंकि ये जो पोजिशन बनी है ये आपके दूसरे घर में और आठवे घर के अंद में बनी हुई है है और इसके बार में बता चुका हूं कि यह सेम पॉजीशन मिठवुन रीक बालों के लिए भी बनी है लेकिन बद आशी वालों कि इसमें दूसरे घर में सूर्या 8 आठवे घर में शनी है यहां पर बुरा उल्टा है यहां पर दूसरे घर में आपके शनी देव है आठवे घर में आपके सुर्य है तो देखें इसमें क्या हो सकता है आपको एक आठवा घर यानि की अचानक आठवा ट्रांस्वर्मेशन तो लाइफ में चेंजिस आपको दिखाई देंगे दूसरी बात है यह जो चेंजिस हैं यह हो सकता है कि आपको आपके परिवार से दूर ले जाए या आप जहां पर रहते हो वहां से री-लोकेट कर ले या आप शहर छोड़ दे यह भी हो सकता है आपके इस वक्त आपके दिमाख में जो बाते चल रही है वो सबसे जादा है पैसो को लेए यह सबसे जादा आपको चिंता इस बात की हो रही है लेकिन आपको इस वक्त शांत रहना है बेट करना है agora ह। आप जानते हैं कि आपकी साड़े सती का बिलकुल आखरी फेस चल रहा है जाते हुए शनीदेव आपको कुछ देना चाहते हैं लेकिन क्या आप लेने की परिस्तिती में हो शनीदव ऐसे ही देते हैं शनीदेव जब परिशा लेते हैं तो उसके बात में वो आपको रिजल्ट देने से पहले एक टेस्ट भी लेते हैं उस टेस्ट में अगर आप ख़रे उतरते हो तभी और सिर्फ तभी आपको ये अच्छे परिणा रफ्थ होते हैं रिसर्च में अगर आप हो या रिसर्च करना चाते हो तो यह समय आपके लिए बहुत अच्छा है और आपको इन चीजों में बहुत अभी इंट्रेस्ट डेविलब भी होगा इस वक्त आपकी वो मुझे पता नहीं सो क्या बोलते हैं रेकित इंटूशन केहते हैं आने वाली बातों को समझ जाना एक आभास होता है कि कुछ गटित होने वाला है आपको पहली समय में आएता है तो वो जो पावर होती है इसको इंट्यूटिव पार बोलते है वो आपकी पावर बहुत अच्छी होती जा रही है वहीं पर आपमें नर्वसनेस बहुत है, आपमें नर्वसनेस है, आपमें डिप्रेशन है, इसका अज़र आपको मिशेश ध्यान रटना होगा अब अभी हो सकता है कि कोई ऐसी चीज ढूट रहे हो, जो आपके लाइफ में कुछ चेंजिस लेकर आए लेकिन आपको पक्का पता नहीं है कि क्या मुझे यह करना है या नहीं करना है, आप अभी भी सोच ही रहे हो, आपको अपने comfort zone से बहार आना होगा अगर परस्ततियों को चेंज करना है तो, आप पर आप भार आते हो तो भार आते ही आपके सामने जो फ्यूचर है वो आपको दिखाई भी देगा और आप उसकी तरफ आगे प्रस्तान भी करोंगे दूसरा आपको अपने इनलोज से यानिके ससुराल पक्ष से संबन मधूर बना के रखने हैं कि यहाँ पर थोड़ी अर्जन हो सकती है हमें पता होना चाहिए कि जैसे मेरा दूसरा भाव अगर मेरा कुटुम्ब है तो आठवा घर जो है वो मेरे पत्ती अपत्नी का कुटुम्ब है वहाँ पर शनी देव और सूर्यक का एक्सिस बना हुआ है यह थोड़े सा मुट मुटाओ कर सकता है आपके ससुराल के साथ तो यहाँ पर आपको प्रध्यान देने की आवशक्ता है अगली राशी जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है मकर राशी मकर राशी वालों को यह समझना होगा कि यह जो ओपोजिशन बना हुआ है यह इनके पहले और इनके सात्वे खर्क में प्रभाव डाल रहा है तो क्या करना है जैसे कि यह सेम चीज मैं ने बताई थी आपको करक लगना वालों के लिए यही होने जा रहा है अब यहां पर पहले भाव में पहले घर में आपके शनीदेव है वहीं पर सात्वे भाव में आपके सूर्य है ऐसे में सबसे ज़्यादा जो चीज आपको इस वक्त आपका सेंटर होगा सबस्यादा आप उस पे तबज्जो देंगे, ध्यान देंगे, वो होगा आपका शादी का घर आपकी जो पती है या पत्मी है, इनकी नेजर में यका यक बहुत बदलाव आ जाएगा बदलाव अच्छा भी हो सकता है, बदलाव नेगेटिव भी हो सकता है और वो बदलाव अच्छा हो या बुरा हो, उसके वो तो ठीक है, लेकिन आप उस बदलाव को शायद इतनी जल्दी डाइजेस्ट नहीं कर पाओ, जेल ना पाओ, यह हो सकता है बद, फिर भी आप अपने शादी को बहुत अच्छी तरह से निभा भी लोगे, हैंडल भी लोगे अभी साथवा घर जब आता है, तो मैंने आपको हमेशा कहा है, खली पतनी कोही वहाँ से देखा नहीं जाता आपका बिजनस, आपके बिजनस पार्टनर, आपके ओपोनेंट्स, आपके ओडियन्स, यह सब कुछ वहाँ से देखा जाता है, तो यहाँ पर बिजनस और बिजनस पार्टनर्शिप, अगर आपके कुछ हैं, पार्टनर्शिप में आप काम कर रहे हो, तो आपको इस टाइ पर एक अच्छा समाविश बना कर रखना होगा अधर वाइज यहां पर पार्टनर के साथ में दिक्कत आने के चांसे हैं और यह चीज आपके रिष्टों को खराब कर देंगी उस पार्टनर के साथ कि अब आप में जो बदलाव आ रहा है हमें पता है कि बदलाव सबसे पहले यहां आता है और अगर यह आपका चेंज हो जाए कि सोचने का तरीका चेंज हो जाए उसमें कुछ डिफरेंस आ जाए तो यह कभी कभी जो लोग आपको जानते हैं जिनके साथ में आपका एक तालमिल बैठा हुआ है उनके लिए थोड़ा सा अजीब सा हो जाता है वो समझ दी पाते है कि आपको यकायक हुआ क्या मुझे पता है कि यह ट्रांस्फोमेशन है लेकिन सामने वाले को यह बताना या समझाना यह थोड़ा बड़ा ट्रकी मामला है यह किसी भी तरह का निवेश किसी भी तरह का इन्वेश्मेंट इस वक्त प्लीज मत कीजेगा क्योंकि वो investment आपको भारी नुक्सान में डाल सकता है हमें ये भी आद रखना है कि ये आपका middle phase है साड़े सती का इसे निकल जाने दीजे इस टैब पे investment बिलकुल मत कीजे relax कीजे आराम से और बाकी सब कुछ ठीक चल रहा है अगली राशी जो है वो है कुम्ब राशी कुम्ब राशी वालों के लिए ये जो access है ऑपोरिशन जो बना हुआ है वो उनके बारवे घर में और छटे घर में प्रभाव डाल रहा है बारवा घर is all about मतब बारवे घर से हम विदेशी हत्रा देखते हैं बारवे घर से हम लॉस देखते हैं लेकिन हमेशा लॉस पैसे का हो ज़रूरी नहीं है बारवा घर आपका प्राइवेट रूम आपका बेडरूम बताता है बारवा भाव आपको दूसरी दुनिया से मिलाता है जिसको हम ऑकल्ट कहते है पैरनॉर्मल अक्टिविटी कहते है वो भी वहां से देख सकते हो आप यहां पर आप देखोगे कि आप में एक स्पिरिच्छल ग्रोथ हो रहा है अच्छी बात है और आपका जो वर्क लाइफ है जाए कारे शेतर जो है उसके कनेक्शिन्स आपके फॉर्न कंट्री से जोड़ रहा है यानि कि फॉर्न कंट्री से आपका आपकी वारतलाब हो या आपको कोई कॉंट्राक्ट मिल जाए या कुछ आप ऐसा करो जिसमें आपको वहां से कोई एफिलेशन मिल जाए फ्रेंचाइजी मिल जाए कुछ लेकि फॉर्न कंट्री से कुछ ना कुछ लेना देना है अब स्पिर्चुयालिटी के लिए ये सबसे और सार मेरे खाल से सबसे बेस्ट समय आपके लिए चल रहा है रोज बरा की जिन्दगी में जो डेली हम लोग काम करते हैं उसे रोड़ से आप उप गए हो तंग हो गए हो बहुत मनोटोनस हो गया है आपके लिए मेरे ख्याल से और वही आपको बहुत तकलीफ में डाल रहा है आप उस काम से उस रोज रोजाना काम से ठक चुके हो आपको एक ब्रेक की आवशकता है आपको लेना चाहिए एक ब्रेक हेल्थ को लेकर के अपनी सेहत को लेकर ख्याल रखी गा तोड़ी सी गड़वडा सकती है च्छटा भाव रोल प्ले कर रहा है और बारवा भाव है तो ये एक दिक्कत हो सकती है इस बात का ख्याल रखिएगा कि जब आप किसी से बात करते हो तो सोच समझ के बात कीजेगा हो सके तो कोशिच कीजिए कि जितना कम बात कर सको क्योंकि कही न कहीं मुझसे निकला हुआ कोई शब्द आपके रिस्ते बिगार सकता है खराब कर सकता है लेकिन हाँ ये समय चुक है ये आपके मेडिटेशन के लिए योगा के लिए ऐसी सब जो बाते हैं उसके लिए आपके लिए कफी ओपियों की समय हैं आपको इसका पूरा फाइदा उठाना ही चाहिए अगली राशी जिसकी मैं बात करूँगा आपसे जो आखरी राशी है वो है मीन राशी मीन राशी पर बात करते हैं मीन राशी वाले इस बात को समझ लें कि आपके ग्यारवे और आपके पाँचवे भाव में लगेगा कि कुछ restriction यानि कि माबाप अपने बच्चों को हमेशा कुछ चीजे करने से रोकते हैं उसको restriction कहते हैं यह restriction जो है यह आपको थोड़ा तक्लीफ में डाव सकता है और खास करके आप ऐसी कुछ चीज करना चाहरे हो जिसको आप creativity कहते हो लेकिन वहीं पर थोड़े restrictions आ रहे हैं जो आपको पसंद बिल्कुल नहीं आ रहे हैं हाँ अच्छी बात है कि आप किसी चीज से अपेक्षा रखो उमीद रखो और अपने friends से अपने social circle से यह अपेक्षा करो कि वो लोग भी आपकी इज़त करें यह सब ठीक है लेकिन यहां पर इस दौरान जब तक कि जो बना हुआ है opposition आपको पता नहीं क्यों ऐसा लगेगा कि आप थोड़े से लो हो आपको लगया कि आप बिल्कुल reserve हो जाओगे आप थंडे पड़ जाओगे जिसको हम कहते हैं कि यह आदमी बहुत थंडा है यह इसमें कोई emotions नहीं है और आप में जो एक चुलबुलापन बोलो वो कहते हैं कि एक चंचलपन होता है एक मुस्कुराट होती है एक smile maintain यह आप यह आपके लिए भी अच्छा नहीं है और आपके आसपास के लोगों के लिए भी अच्छा नहीं है तो आपको इस बात का विशेश ध्यान रखना होगा मैं यह मीन डाशी वालों के लिए कह रहा हूँ आपका जो self-expression है जैसे लोग आपको देखते हैं आप सबको अपने expression से यह जताने की कोशिच कर रहे हो कि आप बहुत ही गंबीर इंसान हो बहुत सीरियस हो यह दर अपना सीरियस लोगों के साथ में ज्यादा तर लोग बैठना उतना नहीं पसंद करते हैं कि मंदश्य की जो प्रकृति यह जो उसका जो फित्रत है वही सोभाओं है वही बहुत सोचलाइजिंग है कि वह सोचलाइज करना पसंद करता है हां कुछ लोग है जो इंट्रोवर्ट है एक्स्ट्रोवर्ट है वह बात अलग हो जाती है लेकित यहाँ पर आप एक मेसिज भीज़ रहे हो लोगों को कि आप ठंडे पड़ चुके हो और आपको सोचलाइज करना नहीं पसंदा रहा ह यह आपके लिए तकलीफ में डाल सकता है आपको अगर आप किसी रिष्टे में हैं किसी से प्यार करते हैं वहां पर थोड़ा सा बहुत ख्याल रखिएगा क्योंकि यहां पर भी आपकी वज़े से खास करके आपके वज़े से ही यह चीज चो है क्योंकि आप शायद मेरे ख्याल से उस रिलिशन को वैल्यू नहीं कर पा रही हो कि यहां पर आपकी जो पोजिशन है बो भी बता रही है कि आप उस चीज को समझ नहीं पा रहे हो आप रिष्टे में हमें क्या चाहिए वो तो है लेकिन सामने वाली की भी कुछ इच्छाए है उसको पूरा करना हमारा ही फर्ज है हमी को क्या ध्यान रखना होगा तो मित्रों के सब कुछ था आज 17 जुलाई है और आजी के दिन सूर्य करक राशी में प्रवेश्च कर चुके हैं और करक राशी से वो सीधा संबंद साद रहे हैं मकर राशी में शनी देव के साथ उसी पर ये वीडियो था मैंने सभी राशियों मानों के बारे में बात कर दिया आपसे अब ही आप अपने इस टाइम्स का फाइदा उठाइए अपनी राशी पर अपने लगन पर चाहिए और देखिए सबसे ज्यादा महत्वा लगन को दीजेगा अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और मेरे नोटिफिकेशन बेल आइकन पर क्लिक जरूर करना मूला नहीं थैंक यू